ऐसे बॉस ऐसे सर अगर हमें भी मिल जाते तो हम भी शायद डॉक्टर हो जाते।
अब मैं सीधा सीधा मेरा माइक लेके चलता हूं प्रज्ञा के पापा के पास, जो टीचर हैं वो क्या कहते हैं, आपकी बेटी मेरे पास रही, कब उसका एडमिशन वहां हुआ, कौन से हॉस्टल में रही, पूरी कहानी बताते हैं भाई। एक बार जोरदार तालियां मेरे भाई सत्येंद्र जी के लिए।
जय CLC, जय बॉस। सबसे पहले तो मैं हमारे इस राठ क्षेत्र में छोटे से गांव कांकरदोपा में बॉस का पदार्पण हुआ, उसके लिए मैं बहुत बहुत आभारी हूं इनका, इनको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं। दूसरी बात, CLC की जो यात्रा है वो सुनाना चाहता हूं। तो इसमें प्रज्ञा ने पहली क्लास से लेकर के बारहवीं क्लास तक यहाँ हमारे पास में राठ इंटरनेशनल स्कूल है, सीबीएसई का बहुत बड़ा स्कूल है।
बिल्कुल राठ को बहुत बहुत बधाई साहब, इतना अच्छा बच्चा हमें दिया साहब।
हम्म
बिल्कुल
राठ इंटरनेशनल स्कूल में कक्षा एक से लेकर के बारह तक, यही नहीं मेरे साथी और महिपाल जी बैठे हैं, सज्जन सिंह गुरु जी बैठे हैं, हमारे तीनों के बच्चे शुरू से और बारहवीं तक वहीं पढ़े थे, राठ में ही पढ़े थे।
राठ, अच्छा बिल्कुल राठ वालों को एक बार सब ताली राठ के लिए भाई, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं लोग।
हम्म बारहवीं क्लास करने के बाद में कई रास्ते नजर आए कि अब क्या किया जाए। तो राठ के जो टीचर हैं उन्होंने भी सजेस्ट किया कि आप इसको डॉक्टर बनाओ और इसको NEET की तैयारी करवाओ। अब डॉक्टर की बात आई तो फिर जाना कहाँ है ये सोचने लगे। तो उस टाइम में दिमाग में एक ही बात थी, कोटा। दो तीन साल से मैं जुड़ा हुआ था, CLC का भी, SIKAR से और दूसरी कोचिंग है उनका भी रिजल्ट आता था अखबारों में, यहाँ हम पढ़ते थे, तुलना करते थे। उनके जो स्टूडेंट थे वो लाखों में होते थे, उनके रिजल्ट हज़ारों में आते थे। ये कोचिंग थी, इनके एडमिशन हज़ारों में थे और रिजल्ट भी हज़ारों में आते थे। औसत मैंने निकाला तो मैं उनसे अच्छी तो ये है। ये कैलकुलेशन तो मैंने अखबारों के माध्यम से किया था। हमने विचार किया कि एक बार SIKAR के सर्वे ज़रूर करके आएंगे, SIKAR की यात्रा ज़रूर करेंगे। मैं, मेरी धर्मपत्नी और प्रज्ञा तीनों यहाँ से गाड़ी उठाई, SIKAR के लिए रवाना हो गई। किसी को नहीं जानते थे हम SIKAR में, पहली बार गए थे, कोई परिचित नहीं था। लेकिन यहाँ से दिमाग में एक बात जरूर आ रही थी बार बार, CLC CLC, पता नहीं क्यों आ रही थी। तो हमको CLC में ज़रूर जाना है। CLC में हम गए तो वहाँ जैसे ही CLC के कैंपस में घुसे तो मैं ये बात बॉस को कहना ही चाहता हूँ, वो देवभूमि है या कोई ऋषि मुनि का आश्रम है, वहाँ घुसते ही दिमाग मेरा अलग ही हो गया। जो मैं देखना चाहता था, जो मेरे को चाहिए था, उससे 21 मेरे को वहाँ नजर आ रहा था।
मैंने सोचा कि ये कोचिंग नहीं है, ये तो कोई गुरुकुल है। मैंने देखा कि एक ही कैंपस के अंदर वही हॉस्टल, वहीं खाना खाने के लिए भोजन स्थली, वहीं पढ़ने के लिए क्लासेस, बाहर बाजार में जाने का, रोड पे जाने का तो कोई काम ही नहीं। उसके बाद में और थोड़ी डिटेल पता किया तो बॉस के बारे में पता चला कि इतनी एक्टिव बॉस हैं, आके इस कैंपस में क्या पूरे CLC में अगर CLC का बच्चा कहीं भी मिल गया तो उसको कोई दिक्कत ही नहीं है। इस कैंपस की तो बात छोड़ो, पूरे शहर की बात गारंटी है उनकी। तो मैंने देखा कि अब कोटा जयपुर का तो कोई मतलब ही नहीं है। मैंने बगैर सोचे समझे और उसी दिन प्रज्ञा का एडमिशन वहाँ करा दिया। सहयोग से उसी दिन बॉस से भी मुलाकात हुई थी, बॉस वहीं थे, CLC कैंपस में ही थे। वहाँ डेमोस्ट्रेशन एक क्लास थी, उसमें हमारा डेमोस्ट्रेशन भी हुआ था, पाँच सात गार्जियन और भी थे। इन्होंने उसके बारे में सारी रूपरेखा बताई, बहुत अच्छा लगा मेरे को। जो मैंने अपने मन में जो विचार बनाए थे, जो मेरे को चाहिए थे, उससे बहुत गुना ज़्यादा वहाँ देखने को मिला। बगैर सोचे समझे और उसी टाइम एडमिशन करा के, और सामान वामान तो लेके नहीं गए थे उस दिन, तो इसको ले आया था मैं वापस। अगले दिन इसको मैं वहाँ छोड़ आया। एक हफ्ते बाद मैंने बेटी के पास फ़ोन किया कि बेटी क्या बात है, मन मन लगा नहीं लगा, पहली बार घर से गई थी। इसका बहुत पॉजिटिव जवाब आया, पापा मन मन की बात मत करो, यहाँ बॉस हैं तो सब कुछ है, बॉस हैं तो हर चीज़ मुमकिन है। दूसरी बात, यहाँ तो मेरा घर से भी अच्छा मन लग गया। तो बड़ी खुशी हुई सुन करके। सप्ते भर दिमाग में शंकाएं थी, मन लगेगा नहीं लगेगा, छोड़ के आ जाएगी, ऐसा तो नहीं होगा, सरू सरू में गई है, दिक्कत आई थी। उसके बाद में बेटी ने ये बोल दिया था कि पापा आप मेरे को डिस्टर्ब मत करो, आप यहाँ मत आया करो। और एक्चुअल है कि पूरे साल भर में मेरे पास CLC के फ़ोन आए थे और वो भी तब आए थे, एक बार पीटीएम में गया था, एक दो बार इसका मेडल सेरेमनी हुआ था तब गया था, उसके बाद मैं कभी गया ही नहीं। ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी कि इतनी संतुष्ट हो गई बेटा कि किसी एक परसेंट ही किसी भी तरह से teaching staff, non teaching staff, warden, कोई भी गेट कीपर, किसी तरह से इसको कोई, हर आदमी हेल्पफुल मिला हमें वहाँ पे। ये बहुत बड़ी बात थी। नंबर तीन बात की समस्या, कभी कभी बच्चों को समस्या आ जाती है, मैं बार बार बेटा कोई समस्या नहीं है, हॉस्टल से संबंधित कोई समस्या नहीं है, कोई समस्या नहीं है। एक सिस्टम बना रखा था बॉस ने, टाइम टू टाइम टेस्ट होते थे, रिजल्ट आते थे, रिजल्ट के हिसाब से ये उनको छान छान करके अलग कर लेते थे। इसको अपने आप ही जिस हॉस्टल में मैं छोड़ गया था वहाँ से निकाल ले गई। और लड़कियों का उस टाइम में, अब तो शायद बदल गया होगा, जीर्ण माता हॉस्टल था।
बिल्कुल,
बॉस ने प्रज्ञा को स्पेशल बोला कि आप जीर्ण माता में पहुँच जाओ और वहाँ सेट हो जाओ। मैंने देखा कि अब तो मेरे को तो कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। प्रज्ञा बोली आप मम्मी पापा मेरे दादा जो भी कुछ हैं बॉस हैं, और आप मेरे को पढ़ने दो, आप मस्त रहो, आप यहाँ अब मत आया करो।
क्या बात
बहुत अच्छा लगा। एक बार बीच में छोटी सी समस्या भी आई थी, वो भी मैं आज बता ही देता हूँ। इसके थ्री सीटेड रूम थे, एक बच्ची थी जीर्ण माता के अंदर, जिन इंटेलिजेंट जीर्ण माता में थी तो इंटेलिजेंट तो थी, इसमें तो कोई दो राय नहीं, लेकिन इसको कहीं थोड़ी बहुत उससे डिस्टर्बेंस महसूस हो रही थी।
हो जाता बच्चों के।
हम्म मेरे को बेटे ने कहा कि पापा इससे थोड़ा सा मेरे को डिस्टर्ब होता है। तो बेटा डिस्टर्ब होता है तो फिर क्या किया जाए, ये तो ये इसका भी हक है रहने का। तो बोल नहीं आप एक बार बॉस को बोलो। बोलना क्या है बेटा, ये तो रहेगी, थ्री सीटेड रूम है तो थ्री तीन बच्चे तो रहेंगे। बोला आप बोलो एक बार बॉस को बोलो। उस टाइम शायद पीटीएम थी, बॉस बैठे हुए थे, हम गए, बॉस ने देखते ही पहचान लिया, आओ सर बताओ क्या बात है। मैं बात बात कुछ नहीं है, थोड़ी सी ये बेटी ये कह रही थी, एक बे, एक बेटी की वजह से थोड़ी शिकायत है। बॉस ने बगैर सोचे समझे उसी टाइम तुरंत कागज पर लिख दिया कि उसको उस रूम से हटाओ। अनिल जी वार्डन वो का काम संभालते थे, उसका हॉस्टल इंचार्ज।
हॉस्टल का इंचार्ज थे।
और दूसरी बात, जो वो बच्ची थी उसका गार्जियन CLC के अंदर सर्विस करता था। मैंने सोचा कि ऐसे कैसे हटा देंगे, उसका तो गार्जियन यहाँ सर्विस करता है। अनिल जी ने कहा आप चिंता मत करो, ये बॉस का काम है, कैसे हटाना है कैसे नहीं हटाना ये हमारा काम है, आपका काम हो गया, आप जाओ। बहुत अच्छा लगा। मैं SIKAR से घर नहीं पहुंचा, उससे पहले बेटे का फोन आ गया कि उस बेटे का रूम शिफ्ट कर दिया, अब हम दो ही बची। इससे बड़ी खुशी और क्या मिल सकती है उसके अंदर। तीसरी बात, पढ़ते पढ़ते परीक्षा आ गई। बॉस ने बताया कि प्रकृति ने कुछ खिलवाड़ कर दिया, कुछ वैश्विक महामारी का प्रकोप आ गया, लॉकडाउन लग गई, बच्चे बीच के अंदर छोड़ के घर पे आ गए थे।
बीस मार्च को आ गए थे।
20 मार्च को। 20 मार्च को आने के पश्चात बेटी ने यहाँ पे जो लाइव पे जो प्रोग्राम बॉस के आते थे, बहुत ही प्रेरणादायक थी। बॉस के सबसे बड़ी खूबी तो यही है कि इनका जो प्रेरणादायक जो लाइव आता था वो सुन के हम भी भाव विभोर हो जाते थे कि ऐसे बॉस ऐसे सर अगर हमें भी मिल जाते, मैं भी साइंस साइंस का स्टूडेंट रहा हुआ हूँ तो हम भी शायद डॉक्टर हो जाते उस टाइम। वो चीज़ आज हमें महसूस हुई है, ऐसे गुरु हमें मिले नहीं।
होते होते लॉकडाउन लग गया, लेकिन लॉकडाउन के अंदर भी यहाँ पे इतने इसने इतनी पढ़ाई की, जो इसको चाहिए सब कुछ यहाँ उपलब्ध हुआ। कुछ एक दो बुक्स भी है वो जल्दी जल्दी में वहाँ से छोड़ ही आई थी, लेकिन इसको किसी चीज़ की कमी ही नहीं आई। सारे question paper, model paper, answer sheet जो भी डीटीएस इनके चलते थे, सब कुछ यहाँ उपलब्ध हो रहा था इनको। मैंने कई बार पूछा भी, बेटा कोई स्टडी मटेरियल की कमी तो नहीं? नहीं पापा, कोई यहाँ की कमी ही कौन है। लास्ट में और शायद ज़्यादा समय ले लूँगा मैं, समय थोड़ा है।
बोले आप आराम से बोले।
लास्ट की बात ही बता देता हूँ, परीक्षा देने के लिए बॉस लास्ट दो दिन, चार दिन, पाँच दिन तक भी बच्चे को उत्प्रेरित करते रहते, घबराइए मत, तीन सौ का है, चार सौ का है, पाँच सौ का है, कितनी भी रेंज का बच्चा है, घबराइए मत। बेटी को मैं पेपर दिलाने ले गई जयपुर। सुबह उठी तो थोड़ी सी मेरे को इसका चेहरा देखा तो कुछ मायूसी लग रही थी, कुछ नर्वस सी हो रही थी। मैंने कहा बेटा क्या बात, बोलना कुछ नहीं है ना, मैं कोई समस्या तो है। बोलना ना कुछ ही नहीं है, चलो कुछ भी नहीं है। तो जो ग्रुप चल रहा था CLC से जुड़ा हुआ था, और उसकी मम्मी का फ़ोन था, फ़ोन हम घर पे छोड़ गए। बोला व्हाट्सएप ग्रुप नहीं था।
व्हाट्सएप ग्रुप बने होते हैं हमारे।
बोला आप अब आपके फ़ोन दो। मैंने फ़ोन दे दिया। इसने कैसे क्या करके बॉस से लाइव पे जुड़ गई। और पेपर होना दो बजे, सुबह आठ बजे बॉस हनुमान चालीसा कर रहे हैं, और सुबह आठ बजे से ग्यारह बजे तक बच्चों को हनुमान चालीसा और भगवान से प्रार्थना, जो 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 बताना था वो बता रहे हैं। दो तीन घंटे का इसने लाइव देखा और ये खुश हो गई, बड़े प्रसन्न लगी मेरे को। बेटा क्या बात है? बोला हमारे बॉस है ना, आप चिंता मत करो, बॉस हैं तो सब कुछ है। मेरे को ऐसा लग रहा है कि बॉस मेरे साथ बैठे हैं, मेरे साथ पेपर में मेरे साथ बैठेंगे। आपने तो बाबा मेरे को बोर कर दिया था, लाके इस होटल में बंद कर दिया और आप चुपचाप बैठे हो, रात से बोल भी नहीं रहे, मैं भी नहीं बोल रही। अब मेरे को आनंद आ गया बॉस की लाइफ देखने के बाद में। तो मैं तो यही कहना चाहूँगा कि जो बॉस हैं श्रवण चौधरी जी हैं, ये कोई सामान्य इंसान नहीं है, ये कोई फरिश्ता हैं और जो इस धरती पे आए हैं और इतना भलाई का काम कर रहे हैं। आज हजारों की संख्या में डॉक्टर और इंजीनियर बना रहे हैं और बगैर कोई लोभ। ये भी देखा है मैंने, तीन चार तीन साल से जुड़ा हुआ हूँ मैं, बगैर कोई लोभ। कमजोर घर से है, आर्थिक रूप से कमजोर है, पढ़ाई में है, कैसा भी है, सबके लिए दरवाज़ा खुला है और ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर और इंजीनियर बना रहे हैं। तो मैं तो भगवान से यही प्रार्थना करूँगा कि इन साहब को लंबी उम्र दें कि ये और ज़्यादा से ज़्यादा देश के जो प्रतिभाएं हैं उनको निखार करके लाएं। जय CLC, जय बॉस।
Thank you brother, बहुत बहुत धन्यवाद। सच बताएं, आपका ये उद्बोधन सुन के मुझे मेरे काम से और प्यार हुआ।